जिम जाने वाले लोग या फिर चुस्ती फुर्ती बढ़ाने वाले लोग सप्राउट खाना प्रैफर करते हैं तो वो जरूर जान लें में प्रॉब्ल्म सप्राउट को गलत तरीके से खाने शार हो जाते हैं तो आपको कीसे खाए जाए ताकि इसके हमें नुकसान नहीं, यानि कि इसके side effect नहीं, लेकिन सिर्फ हमें इसके benefit ही मिल सकें इसके जितने भी फाइदे हैं, हम उनको इंकार नहीं कर सकते क्योंकि इसमें बहुत जादा iron होता है, calcium होता है, protein होता है, fiber होता है लेकिन इसके नुकसान भी जान लेने बहुत ज़रूरी है, जो इन सप्राउट को खाते हैं, या खाने का सोच रहे हैं जिन लोगों ने इसे बिल्कुल नहीं खाना, तबसे पहले उनकी बात करते हैं जो भी pregnant lady है, उन लोगों ने इसे नहीं खाना, क्योंकि ये एजन में बच्चे के लिए और मा के लिए दोनों के लिए हानिकारक है जो बजुर्ग है, यानि कि एजड हो चुके हैं, उनका किड्नी और लीवर प्रॉपर वर्ट नहीं करतें, उन लोगों ने इसे पाजन शक्ती बहुत कमजोर है उन लोगों के लिए ये सप्राउट खाने बहुत हानिकारक है इसके इलावा बरसात के दिनों में सप्राउट नहीं खाये जातें, क्योंकि ये फूट पॉइजनिंग का कारण बनते हैं इन्हें पचाने में बहुत टाइम लगता है, बहुत मेहनत करनी परती है इसलिए जो भी लोग सप्राउट खा रहे हैं वो वर्काउट या जिम जरूर करें इसके इलावा खूब सारा पानी पीए, इसमें बहुत सारा फाइबर होता है और फाइबर को पचाने के लिए पानी की जरूरत होती है नहीं तो ये डाइरिया को पैदा करता है इसलिए इन जीजों का जरूर ध्यान रखें इसके अंदर की नमी जो होती है, उसको कैसे दूर करें इसके अंदर के बैक्टीरिया को कैसे दूर करें तो आपने हमेशा ये सप्राउट कैसे खाने हैं सबसे फर्स्ट आप तीन चम्मच मूंगी को सप्राउट खा सकते हैं और आप दो चम्मच चने सप्राउट एक दिन में खा सकते हैं यानि इन दोनों चीजों को मिला कर आप नाश्टे के टाइम खा सकते हैं इनको हलका सा boil कर लीजिए, boil कितने टाइम के लिए करना है, कम से कम 5 मिनट के लिए आप इसे boil करें और इसमें नमक जरूर डालें ताकि इसके अंदर के बैक्टीरिया मर सकें, तब आप इनके benefit पूरे ले सकेंगे और इनके जितने भी loss हैं वो आपको नहीं मिलेंगे, इसे ख पेशेंट के लिए ये खाना बहुत बढ़िया है, जिनका भी hair fall होता है, उनको भी ये जरूर खाने चाहिए, लेकिन इसे खाने की quantity तीन चमच मुगी, दो चमच चने और इने boil करके ही खाएं, ताकि इनके side effect नहीं मिलें, ये थी एक खास information, अगर आपको ये information अच्छी लीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तक तक के लिए, गुद बाई